Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. At the outset a request, ये साइंटिफिक चैनल है, ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है। आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज मैं बात करूंगा olive oil के बारे में। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टडी है और मैं चाहता हूं कि आप जरूर ध्यान से सुनें इसको। मैं olive oil क्या आपकी जो लाइफ स्पैन है इसको बढ़ाने की ताकत रखता है? क्या olive oil आप यूज करेंगे तो आपकी लाइफ वास्तव में लॉन्ग हो सकती है? इस चीज को ध्यान से देखिए। जो small amount of olive oil का कंजम्पशन है रोज, ये बात बिल्कुल सही है कि आपकी जो लाइफ है उसको प्रोलॉन्ग करने की ताकत रखता है। ये इस ऑब्जर्वेशनल स्टडी ने कहा। ये जो ऑब्जर्वेशनल स्टडी है ये वास्तव में अमेरिकन जर्नल ऑफ कार्डियोलॉजी में पब्लिश हुई थी। इसके बारे में बात करूंगा मैं। ये जो रिसर्च हुई थी, what it did was कि हेल्थ डाटा 90,000 लोगों पर कलेक्ट किया गया, 90,000 लोग, माइंड you, 90,000 people. और ये जो स्टडी है ये 30 साल कंडक्ट की गई, तो 30 इयर्स लॉन्ग ड्यूरेशन, 90,000 पीपल। ये जो जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे वास्तव में ना इनको कोई हार्ट की बीमारी थी, ना इसको कोई कैंसर था। इनके जो डाइट की पैटर्न है, हर 4 साल में इनको री इवेल्युएट किया जाता था कि आपकी जो डाइट है उसकी पैटर्न कैसी है। उनको जो डाइट है उसकी पैटर्न में इनसे बिल्कुल सेट क्वेश्चंस पूछे जाते थे कि आप ऑन एन एवरेज कितना olive oil कंज्यूम करते हैं, नंबर 1। नंबर 2, आप स्पेसिफाइड फूड्स कितना कैसा इस्तेमाल करते हैं, और जो स्पेसिफाइड फूड है उसमें type of fats, type of oils and their amount, इन सबको कैलकुलेट किया जाता था और क्वेश्चनियर्स में यह पूछा जाता था। नाउ ये जो स्टडी है उसके ऑब्जर्वेशनल जो रिजल्ट्स हैं उनको ध्यान से देखिए। जिन लोगों ने olive oil रेगुलरली यूज किया, रोज half tea tablespoonful, that means 7 gram या उससे ज्यादा, 7 ग्राम या उससे ज्यादा जिन्होंने इस्तेमाल किया, उन सब में 19% जो रिस्क है of death from any reason was much lower than those जिन्होंने olive oil कंज्यूम नहीं किया। इसका मतलब यह है कि अगर आप रोज आधा टेबल स्पूनफुल यानी 7 ग्राम या इससे ज्यादा olive oil कंज्यूम करते हैं तो आपकी जो रिस्क है for death from any reason वो 19% कम हो जाती है। इसके अलावा कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस को भी ध्यान से देखा गया कि जो olive oil जिन लोगों ने यूज किया उनमें जो हार्ट की प्रॉब्लम या कार्डियोवैस्कुलर डिजीज का जो रिस्क है वो 19% कम था। That's number 1।
जो कैंसर का जो इंसिडेंस था वो 17% कम था, that was number 2। And death from Alzheimer या जो आई मीन बढ़ती उम्र के साथ भूलने की बीमारी है उसका रिस्क 29% कम था। इसका मतलब यह है कि अगर आप रोज आधा टेबल स्पूनफुल यानी 7 ग्राम या इससे ज्यादा olive oil इस्तेमाल करते हैं तो इन तीनों चीजों का जो रिस्क है इन लाइफ टाइम वो नीचे की तरफ आता है। इसके अलावा अगर आप olive oil तो यूज करते हैं लेकिन आप बहुत सारी चीजों को सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, इन द सेंस कि आप बटर बिल्कुल बंद कर देते हैं, मार्गरीन खाना बिल्कुल बंद कर देते हैं, मेयोनीज खाना बंद कर देते हैं, अगर आप इनको बिल्कुल अलग करते हैं, इन olive oil के कंजम्पशन को ऊपर कर देते हैं, तो जितनी भी रिस्क जो ना मैंने बात की इसके पहले वो 34% और भी नीचे हो जाती हैं। इसका मतलब यह है कि आप अगर सब्स्टिट्यूट करें olive oil को फॉर एनी अनहेल्दी फैट जो आपके सामने जैसे बटर है, मार्गरीन है, मेयोनीज है, इनको आप अलग करते हैं तो रिस्क और भी कम हो जाती है। नाउ अगर इसको है, इन रिकमेंडेशंस को ध्यान से देखें तो थिंक अबाउट इट। आपको जो, अ, olive oil का कंजम्पशन है उसको एनकरेज करने की जरूरत है। एंड ऐसा भी नहीं है आपको बहुत सारा olive oil खाना है, जस्ट आपको 7 ग्राम चाहिए। 7 ग्राम का मतलब है कि आधा टेब-, टेबल स्पून, तो आधा टेबल स्पून या 7 ग्राम या इससे ज्यादा olive oil अगर आप कंज्यूम करते हैं तो आपकी प्रॉब्लम सेटल होती है। ये बात बिल्कुल सही है कि आप जो बटर इस्तेमाल करते हैं, आप मार्गरीन इस्तेमाल करते हैं, मेयोनीज इस्तेमाल करते हैं, इनको सबको अलग करके आग, आप अगर olive oil पर जाते हैं तो हेल्थ के बहुत सारे जो रिस्क फैक्टर हैं आपके वो कम होते हैं। बिलीव मी, जो olive oil है इज टेस्टी, ऐसा कुछ नहीं है कि आप olive oil यूज नहीं कर सकते हैं। It is not really very heavy on your pocket, that's also true. ये सिर्फ माइंडसेट चेंज करने की जरूरत है, आपको बटर अलग करके olive oil पर शिफ्ट होने की जरूरत है। और आप अगर ये रेगुलर बेस पर करते हैं तो over a period of time आपकी जो हेल्थ है उसका जो सुरक्षा का कवच है वो बिल्कुल ऊपर की तरफ जाता है। और अगर आप ये चेंज करते हैं you will never never regret. अगर आप समझते हैं कि आपको रोज हाफ टी टेबल स्पून फुल या 7 ग्राम olive oil यूज करना चाहिए, आपको अपनी लाइफ से बटर, मार्गरीन, मेयोनीज इनको अलग करने की जरूरत है, तो आप देखेंगे over a period of time जो risk factor for cardiovascular disease, risk factor for cancer, risk factors for Alzheimer disease या डिमेंशिया, वो हमेशा नीचे की तरफ आता है। तो olive oil के बेनिफिट्स को समझने में अगर ये वीडियो आपको हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर वी.के. मिश्रा from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.